नमस्कार, आप देख रहे हैं India की बात। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और मुकुल, और आज आपके सामने तीन मुद्दे हैं जो हम लेकर आ रहे हैं। मुद्दा नंबर 1, केजरीवाल के मुद्दे पर बढ़ रहा है अंतर्राष्ट्रीय दबाव, भ्रष्टाचार पर बुरी तरह से एक्सपोज हो रही है बीजेपी। मुद्दा नंबर 2, गुप्त चुनावी चंदे पर घिरती जा रही है बीजेपी, मगर गोदी मीडिया को परवाह नहीं है। क्या भाजपा इस पर प्रोपेगेंडा को कंट्रोल कर पाएगी? और मुद्दा नंबर 3, बिगड़ती राजनीतिक मर्यादा, भाषण को लेकर, बयानों को लेकर, मगर दोहरे मापदंड साफ तौर पर दिखाई दे रहे हैं। यानी कि सत्ता पक्ष का कोई कहे तो उसे नजरअंदाज कर दिया जाता है, विपक्ष का कोई कहे तो उस पर प्राइम टाइम डिबेट होता है। मगर हम शुरुआत करना चाहेंगे अरविंद केजरीवाल के साथ। जी हां, अरविंद केजरीवाल जेल में, जेल से सरकार चला रहे हैं, जमीन पर आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता उतर रहा है, टक्कर दे रहा है वहां की पुलिस को, और इसने कहीं ना कहीं जान फूंक दी है विपक्षी गठबंधन में। क्या ये लोकसभा चुनावों में विपक्ष के लिए उम्मीद के तौर पर आया है? और साथ ही अगर हम भ्रष्टाचार की बात करें जिस पर केजरीवाल घिरे हैं, हम ये ना भूलें 13 साल बाद कर्नाटक में जनार्दन रेड्डी जो हैं भाजपा में शामिल हो गए हैं, और उसी तरह से ईडी शिवसेना के एक नेता को नोटिस भेजती है जैसी उनका नाम मुंबई नॉर्थ से घोषित किया जाता है। तो साफ तौर पर दिखाई दे रहा है भ्रष्टाचार पर भाजपा के दोहरे मापदंड। क्या है इस मुद्दे पर पंच? शुरुआत करेंगे हम मुकुल से।
जी अभिसार, वाकई में बड़ा मुद्दा है, लेकिन जिस तरह जो अमेरिका ने दो बार इस पर अपना स्टैंड लिया, अपने बात रखी जर्मनी के बाद, तो दुनिया भर में मोदी जी का डंका बज रहा है, ये तो है। अब वो डंका किस तरह से बज रहा है, यानी वो जान रहे हैं कि बदनाम होंगे तो क्या नाम ना होगा।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, इसमें एक बात बिल्कुल साफ है कि विश्व गुरु की जो छवि है उसकी पोल खुलती है, क्योंकि इस मुद्दे पर दो बार स्टैंड लिया अमेरिका ने। पहली बार के बाद दोबारा जब आपत्ति हुई फिर बोला, उससे लगता है कि मोदी जी की डिप्लोमेसी में बड़ी दरार पड़ी है। केजरीवाल की गिरफ्तारी बहुत आसान नहीं है और साथ ही साथ लोकतंत्र पर जो सवाल उठ रहा है उसने एक बड़ा पेच दिया है यहाँ पर, जो भारी पड़ रहा है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि कहीं ना कहीं इसने विपक्ष में जान फूंक दी है केजरीवाल की गिरफ्तारी ने। और 31 मार्च को जो इंडिया गठबंधन की रैली हो रही है रामलीला मैदान में, वो एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल स्टेटमेंट होने वाला है। एक तरह से कहा जा सकता है कि दिल्ली की जो 7 सीटें हैं जो कहीं ना कहीं नुमाइंदगी करती हैं पूरे देश की, वो एक बहुत ही सॉलिड पॉलिटिकल स्टेटमेंट दिया जा सकता है। भाषा, मैं आपसे शुरुआत करना चाहूंगा कि देखिए 7 सीटें हैं, पिछली बार सुपड़ा साफ हो गया था, पिछली बार भाजपा को 50% से ज्यादा मिला था। इस बार फर्क यह है कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस साथ साथ हैं, वहां पर 50% का आंकड़ा है, मगर यह ना भूलें कई नामों को बदल दिया गया। ऊपर से अरविंद केजरीवाल का जो वोट बैंक है वो मजबूत हो रहा है, सुदृढ़ हो रहा है, और जिस तरह से आम आदमी पार्टी खेल रही है, इस पर मुकाबला कर रही है, चाहे राजनीतिक सोच हो, चाहे जमीन पर प्रोटेस्ट करना हो, क्या इसका असर हम 7 लोकसभा सीटों पे देख सकते हैं?
देखिए, इतनी बौखलाहट है और उनको लग रहा था कि अरविंद केजरीवाल और कांग्रेस का साथ आना उनके लिए नुकसानदेह होगा, इसीलिए केजरीवाल की गिरफ्तारी हुई है। और केजरीवाल की गिरफ्तारी दूसरे ढंग की है, क्योंकि उनके पास जो मैकेनिज्म है वो तकरीबन आरएसएस वाला प्रचार तंत्र है। केजरीवाल दूसरे ढंग के पॉलिटिशियन नहीं है। कांग्रेस का खाता सीज कर दीजिए, वो जमीन तक नहीं पहुंच पाते। यहाँ पर उनकी जो ब्रिगेड है, उनकी जो टीम है, वो मैसेजिंग साफ कर रही है। और यहाँ पर जो उन्होंने अपनी पत्नी के साथ एक सीधा सीधा कनेक्ट, और बिल्कुल ऐसा कनेक्ट है जो मिडिल क्लास को अपील करता है।
बिल्कुल।
लिहाजा एक बात साफ है कि ये दोनों का साथ आना, केजरीवाल की गिरफ्तारी, ये एक बड़ी परेशानी का सबब है। और आप देखिए कि खुद जो सिटिंग एमपीज हैं वो कह रहे हैं नहीं भाई हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, उन्हें यहां से बाहर कर दिया, उन्हें यहां से बाहर कर दिया, गौतम गंभीर और बाकी लोग। तो उससे ये मैसेज साफ है कि नीचे बहुत मुश्किल है। और अब आम आदमी पार्टी के लिए यह अपॉर्चुनिटी है डू और डाई वाली, क्योंकि वो सरकार जेल से चलाकर भी एक दूसरे ढंग की सिंपैथी हासिल कर रहे हैं।
बिल्कुल। जो भाषा ने जिक्र किया सरकार से जेल चलाना, कई राजनीतिक जानकार मुकुल ये कह रहे हैं कि जमीन तैयार की जा सकती है अरविंद केजरीवाल को बर्खास्त करने की, मगर अगर आप बर्खास्त करते हैं सरकार को कि देखिए क्या अराजकता चल रही है, इंसान जेल के अंदर सरकार चला रहा है, अगर आप बर्खास्त करते हैं तो यह भी दो धारी तलवार है, इसके जरिए भी कहीं ना कहीं एक सिंपैथी का फैक्टर जनरेट हो सकता है।
नहीं जी,
और सबसे बड़ी बात, अगले साल जो विधानसभा का चुनाव होना है उससे आपका एंटी इनकम्बेंसी जो फैक्टर है वो गायब हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल। केजरीवाल ने बता दिया है मोदी जी को कि तुम डाल डाल तो मैं पात पात, ये गले की फांस बन गया है उनकी। और उन्होंने हेडलाइन मैनेजमेंट करना चाहा था क्योंकि एक बहुत बड़ा घोटाला जिस पर आप चर्चा करेंगे, चुनावी चंदे वाला, उसे बदलना था।
हाँ।
उसी दिन जिस दिन पूरा ब्यौरा आना था उस दिन ये गिरफ्तारी होती है। तो ये गले की फांस बन गया है। और जिस तरह दिल्ली का मामला जो है वो वाकई में बीजेपी को भारी पड़ने वाला है।
मगर गजब की हेडलाइन मैनेजमेंट है यहां पर देखा जाए तो। देखिए किस तरह से चुनावी चंदा गले की फांस बन रहा था, फिर अचानक आपने गिरफ्तार कर लिया, मगर मेरे ख्याल से ये बैकफायर कर गया है।
और देखिए एक चीज और बहुत खास है कि 100 करोड़ में आपने अभी सारी एजेंसीज को लगा के बताया कि दिल्ली का शराब घोटाला 100 करोड़ का है। और उसके बाद इलेक्टोरल बॉन्ड्स आते हैं जिससे पता चलता है कि जो कंपनी, जो अप्रूवर बना उसने कितना दिया। दूसरा जो अप्रूवर है जो जमानत पर बाहर है, राघव रेड्डी, उसको आप भाजपा में शामिल कराते हैं, आंध्र प्रदेश का जो सांसद का बेटा है। दो घटनाएं, और तीसरी घटना बहुत अहम है कि लोग ये भी तो देख रहे हैं कि भाई बिल्लारी ब्रदर्स, मतलब उसके बारे में आप कैसे गुडविल क्रिएट करेंगे। तो ये जो एक कॉन्ट्रास्ट है, मुझे लगता है आम आदमी पार्टी के लिए बहुत जरूरी है।
बिल्कुल।
वो कोशिश भी कर रहे हैं कि ये कॉन्ट्रास्ट आए कि 100 करोड़ की रिश्वत, सो कॉल्ड रिश्वत है, उसमें आपने 5 लोगों को अंदर कर रखा है और यहाँ पर 75,000 करोड़, 35,000 करोड़, ये सारी घोटाले सामने है।
ठीक है। हाँ। भाषा ने यहां जिक्र कर दिया बेल्लारी बंधुओं की, जनार्दन रेड्डी। आपने देखा जनार्दन रेड्डी दिसंबर 2022 को अपना आउटफिट बना लेते हैं ताकि भाजपा जनता को यह बता सके कि देखिए हमारा इनसे कुछ लेना देना नहीं है।
जी।
और अब देखिए ठीक चुनावों से पहले जनार्दन रेड्डी, जिन पर 20 मामले लंबित हैं, वो पार्टी में शामिल हो जाते हैं, पूरे गाजे बाजे के साथ उनको शामिल किया जाता है।
तो यही सबको दोहरा मापदंड दिख रहा है।
तो ये
जो वॉशिंग मशीन वाली बात की जा रही है, तो यहीं पर फंस रही है बीजेपी। दरअसल वो ये अब ये स्टेक नहीं ले सकते कि हम बहुत ईमानदार पार्टी हैं या मोदी जी। ये मोदी जी पर भी छींटे आई हैं और मोदी जी की डिप्लोमेसी जो हमने पहले जिक्र किया, अमेरिका हो जर्मनी हो, ये वाकई में एक जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बना है, ये इन्हें नुकसान पहुंचाएगा दिल्ली में भी और देश में भी।
हाँ।
एक चीज कमेंट में करूं कि आप ध्यान से देखिए कि सब कुछ होने के बाद मोदी जी के भाषणों से भ्रष्टाचार बिल्कुल गायब हो गया है। अब वो भ्रष्टाचार का कहीं भी जिक्र नहीं कर रहे। जब से Electoral Bonds का बम फूटा है उसके बाद से आप देखिए भ्रष्टाचार is out from Modi ji, from Amit Shah ji and from BJP प्रचार तंत्र।
आपने जो अमेरिका का जिक्र किया है यहाँ मुकुल, आपने देखा अमेरिका ने पहली बार बयान दिया, आपने तलब किया उनके डिप्लोमेट को, उनके राजदूत को, उसके बाद दूसरी बार देर रात फिर से बयान आता है, जर्मनी का बयान आता है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, इसके जरिए भी एक टूल किट जारी हो गया है कि हमारे आंतरिक मामलों में दखल ना दो, दखल ना दो। माफ कीजिएगा, ये शुरुआत किसने की थी? किसने जाकर अमेरिका के राष्ट्रपतीय चुनावों के बीचों बीच मंच पर खड़े होकर कहा था मुकुल, अब की बार ट्रंप सरकार? मोदी जी ही थे ना।
बिल्कुल।
तो आपको अधिकार है, नैतिक अधिकार है आंतरिक मामलों की बात करने का।
और दूसरी बात, आपने तो ट्रम्प सरकार कहा ही, मैं ये कह रहा हूं कि ये बात जो है, इस अब जब ग्लोबल एक हम विलेज में हैं, जब एक ग्लोबलाइजेशन की बात है, तो उसमें एक दूसरे में कहीं भी कहीं अन्याय हो रहा है या न्याय में कमी है, उस पर एक दूसरे देश को निगाह रखनी होती है, रखते हैं। क्या हम नहीं बोलते पाकिस्तान के मामले पर? क्या हम नहीं बोलते बांग्लादेश के मामले पर?
हाँ।
क्या फिलिस्तीन के मामले पर नहीं बोलना चाहिए? सबको बोलना चाहिए। जो एक आपको याद होगा जब एक घंटी बजाओ अभियान चला था कि दूसरे घर में मारपीट हो रही है और आपसे कह दिया जाए कि तो हमारा अंदरूनी मामला, लेकिन घंटी बजानी पड़ेगी।
हाँ। और हमारा लोकतंत्र नहीं मुकुल, एक और चीज, मैं हमारा लोकतंत्र को इतना छुई मुई थोड़ना है, छुई मुई थोड़ना है कोई।
जी जी नहीं तो दूसरे देश पर निगाह रखेंगे। जब आप ऐसी सब चीजें करेंगे, आप ऐन चुनाव के समय विपक्ष के नेताओं को जेल में डालेंगे, तो दूसरे देश उस पर हस्तक्षेप करेंगे और निगाह रखेंगे।
अच्छा, भाषा समानांतर तौर पर अब हमारी निगाह जो है 31 मार्च को है, जब इंडिया गठबंधन की रैली हो रही है।
इस दौर में इंडिया गठबंधन की रैली रामलीला मैदान में होना राजनीतिक तौर पर वो क्या संदेश देगी आपके हिसाब से?
क्योंकि देखिए, मुझे लगता है कि रामलीला मैदान में रैली होना दिल्ली को कंसोलिडेट करेगा विपक्षी वोट के पक्ष में। एक बहुत बड़ा मैसेज आएगा कि हम साथ साथ हैं, बाकी सब जगह सर फुटअव्वल चल रहा है ठीक है, लेकिन यहाँ पर सारे लोग साथ हैं और एक मोबिलाइजेशन भी होगा। और मुझे लगता है यहाँ से उनको एजेंडा सेट करना है। चुनाव तो स्टार्ट ही हो गया है, पहले दौर का नॉमिनेशन भी हो गया है, यानी अब विपक्ष के पास एक मैसेज करना कि भाई ये जो भ्रष्टाचार है ये है, और इसे लेकर नीचे तक जो व्हीकल चाहिए, दिल्ली में तो चाहिए उनको, तो दिल्ली में केजरीवाल के पक्ष में जिस तरह से विपक्ष सामने आया है यह भी अभूतपूर्व है, क्योंकि हेमंत सोरेन के मामले में इस तरह की गठबंधन नहीं सामने आया था, लेकिन क्योंकि केजरीवाल राष्ट्रीय स्तर पे और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे और बाकी जगहों पे उनकी सरकार भी है, पंजाब में उनकी सरकार है, बाकी जगह एक राष्ट्रीय राजनीति में उनका दखल भी है, एक विपक्ष के तौर पे इंपॉर्टेंट कार्ड प्रस्तुत करते हैं, तो वहां पर उनके पक्ष में आके वोटिंग करना, बैटिंग करना एक इंपॉर्टेंट मैसेज होगा।
हाँ, ठीक है। क्योंकि अगले सेगमेंट में मैं बात करूंगा गुप्त चुनावी चंदे की भी, मगर करप्शन एक ऐसा मुद्दा है जिसके जरिए आप केजरीवाल को घेर रहे हैं, मगर हकीकत यह है कि करप्शन एक ऐसा मुद्दा है जिसमें भाजपा मुकुल पूरी तरह से Exposed है। आप आदर्श घोटाले को लेकर अशोक चौहान पर हमला बोलते हैं, उन्हें आप राज्यसभा भेज देते हैं, जिसके बारे में कहते हैं कि भैया हम सत्ता में आए तो अजीत दादा चक्की पीसिंग पीसिंग, उनके साथ आप बैठ रहे हैं, deputy chief minister Chhagan Bhujbal, Narayan Rane, पूरी लंबी लिस्ट है,
जी, राज्यसभा ले आते हैं। जी जी,
नवीन
और जनार्दन रेड्डी,
बहुत लंबी लिस्ट
जिंदल जिसमें मोदी जी कहते हैं कि ये लोग कोयले में भी दलाली खा लेते हैं, उसे आप शामिल कर लेते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल, नेचुरली करप्ट पार्टी, ये तमाम चीजें।
जी, एनसीपी के लिए कहा जी।
तो साफ तौर पर क्या भ्रष्टाचार पर भाजपा को कहने का अधिकार रह गया मुकुल?
नहीं, अधिकार तो नहीं है, लेकिन मैं वही कह रहा हूँ, हेडलाइन मैनेजमेंट। दरअसल नीचे तक अभी चुनावी चंदा और इसके जो पूरे वो है, वो ये समझाने में ये वो एक राष्ट्रीय चैनल पर बैठ के गृह मंत्री ये कह देते हैं कि 20,000 का, जबकि 12,000 करोड़ का चंदा है, जिसमें से 6,000 से ज्यादा करोड़ बीजेपी को मिले हैं, लेकिन वो 20,000 कह देते हैं और उन पर क्रॉस क्वेश्चन नहीं होता।
हाँ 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 हाँ
तो इस तरह एक भ्रम की स्थिति है और इसे लेकर नीचे तक लेकर जाना होगा।
बिल्कुल
जैसे भाषा ने कहा कि नीचे तक उतारना कि ये भ्रष्टाचार क्या है, इसलिए केजरीवाल का भ्रष्टाचार या उसकी लाइन शराब घोटाला, ये लोगों को ज्यादा से एकदम से अपील करती है, पहुंच जाती है।
नहीं, मगर मैं मुकुल ये समझना चाहता हूं, आप दो, हाँ हाँ, मैं आप दोनों से बहुत त्वरित प्रतिक्रिया चाहता हूं। देखिए 2012 में भी 2G का केस आया था, वो भी बहुत पेचीदा था, मगर वो ऐसा बड़ा मुद्दा बन गया कि उसके जरिए मोदी जी सत्ता में आ गए। तो मैं ये फर्क को देखना चाहता हूं, क्यों ये मुद्दा नहीं बन पा रहा, अगर आप ऐसा कह रही हैं तो।
बिल्कुल साफ है कि जो भाजपा का करप्शन है, जो बीजेपी के राज का करप्शन है, वो करप्शन नहीं होता, क्योंकि इस पर जो हंगामा मचाने का मैकेनिज्म है, पूरी रणनीति है, पूरी टीम है, वो भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस की रही है। इतिहास इसका गवाह है। बोफोर्स बन जाता है, राफेल नहीं बनता।
नहीं, और उस वक्त मीडिया की रीढ़ भी थी, मीडिया की
और मीडिया, हाँ, और
वही वही
रीढ़ थी
सबसे बड़ी बात है कि
मोदी वही है कि अब मीडिया ही
सबसे बड़ी बात।
मीडिया सुबह से
नहीं जब उससे
ठीक है,
शाम तक।
मुद्दा बना रहा है।
हाँ हाँ
भाई
अब आप देखेंगे कितनी डिबेट हो रही है इलेक्टोरल बॉन्ड पर, लेकिन कितनी डिबेट हो रही है केजरीवाल पर सुबह से शाम तक।
हाँ मुकुल आप बताइए। कुछ नहीं, हाँ हाँ
तो ये एक बड़ा फर्क है जिस वजह से एक बड़ा मुद्दा नहीं बन पा रहा, जबकि सबसे बड़ा मुद्दा है, इसे आजाद भारत का सबसे बड़ा भ्रष्टाचार बताया जा रहा है।
ठीक है। तो अब हम रुख करेंगे अपने दूसरे बड़े मुद्दे का, गुप्त चुनावी चंदा, जो भाजपा के लिए शर्मिंदगी का सबब बनती जा रही है। एक एक करके बात सामने उभर कर आ रही है। स्टेट बैंक ऑफ India यह कहता है कि हमें 135 दिन चाहिए, मगर फिर जैसे ही अल्फा न्यूमेरिक नंबर सामने आते हैं तो कड़ी जुड़ जाती है और सामान्य इंटर्न, सामान्य पत्रकार जो हैं वो जानकारी आपके सामने ले आते हैं। यानी कि एसबीआई जो है वो साफ तौर पर गलत बयानी कर रहा था। दूसरी तरफ यह भी पता चल रहा है कि किस तरह से उपग्रहों से अर्जित होने वाली या हासिल होने वाली ब्रॉडबैंड सेवा यानी सैटेलाइट स्पेक्ट्रम के लिए एक कंपनी से आप 150 करोड़ लेते हैं और उनके लिए जमीन तैयार कर रहे हैं, पुराने पूरे नियमावली को धत्ता बताकर। तो साफ तौर पर क्विड प्रो क्वो वो दिखाई दे रहा है इस मामले में, मगर चर्चा नहीं है। क्या इस मुद्दे का पंच बताएंगी भाषा?
अभिसार, एक बात बिल्कुल साफ है कि 2024 का मतदान पड़ने से पहले मोदी सरकार का भ्रष्टाचार जग जाहिर हुआ है और यह जग जाहिर विपक्ष की वजह से नहीं हुआ है, बाकी और फैक्टर्स हैं जिनमें जो अल्टरनेटिव मीडिया है उसने जो काम किया है वह बहुत अहम भूमिका है, चाहे इलेक्टोरल बॉन्ड्स हो, चाहे कोयले की दलाली हो या अनगिनत मामले। सीधा सवाल है कि विपक्ष इस पर बैटिंग, मजबूत बैटिंग करना कब शुरू करेगा, क्योंकि और कोई तंत्र, कोई मीडिया इसे मुद्दा नहीं बनाएगा। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि एक ऐसा मुद्दा है जिसमें साफ तौर पर कानूनी भाषा है, क्विड प्रो क्वो वो दिखाई दे रही है, यानी कि आप मेरा कुछ काम करें उसके बदले में आपका इस तरह से काम किया जाएगा। हमने 2G मामले में देखा, उसे भ्रष्टाचार का मामला बता दिया गया, मगर पैसा कहां था किसी ने नहीं देखा। चारा घोटाला उसी तरह से बात सामने उभर कर आई, मगर यहां पर पैसा दिखाई दे रहा है, इसकी जांच तक ना हो, मीडिया ये मुद्दा तक ना उठाए। क्या इस मुद्दे का पंच बताएंगे मुकुल?
हाँ, पर अभिसार मेरा यही कहना है कि चुनावी चंदे का मामला बहुत बड़ा है, लेकिन फिर भी मैं ये मान रहा हूँ, जिस तरह का माहौल देख रहा हूँ कि बीजेपी इससे निकल जाएगी, वो इसे मुद्दा नहीं बनने दे रही। जैसे पहले मैंने कहा, हेडलाइन मैनेजमेंट केजरीवाल का मुद्दा एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है और ये उस तरह से उसे पेश किया जा रहा है कि सब पार्टियों को चंदा मिला है और पार्टियां खुद भी, जैसे भाषा ने भी कहा, कुछ पत्रकारों का ये एफर्ट है, कुछ पत्रकारों की कोशिश है कि चीजें सामने आ रही हैं, लेकिन राजनीतिक दलों को जैसा ये मुद्दा बनाना चाहिए था, सड़क पर उतरना चाहिए था, वैसा मुद्दा वो नहीं बना पा रहे।
सबसे शॉकिंग बात यहां पर भाषा ये दिखाई देती है कि आपका जो राष्ट्रीय बैंक है उसकी विश्वसनीयता इस मामले में किस तरह से धूमिल हुई है। आप सुप्रीम कोर्ट में कहते हैं हमें 135 दिन चाहिए, वो झूठ पकड़ा जाता है। उसके बाद आप ये कहते हैं इन्हें हम मिलान इसका नहीं कर सकते, एक दिन में सब मिलान कर देते हैं।
क्या देश की जनता को दिखाई नहीं दे रहा है कि एक पॉलिटिकल पार्टी को बचाने के लिए आप राष्ट्रीय बैंक की धज्जियां उड़ा रहे हैं?
और राष्ट्रीय बैंक के साथ साथ आप पूरा जो सिस्टम है उसकी जो धज्जियां उड़ा रहे हैं कि सबको पता है कि केवाईसी के बिना एक सिंपल सा खाता नहीं खुलता है, कोई ट्रांजैक्शन नहीं हो सकता है। लेकिन यहां पर देखिए कि बहुत आराम से एसबीआई कह रहा है, अभी भी कह रहा है कि हमें पता नहीं चला जी कि कौन आया और किसने ये 4000 करोड़ डाल दिए, 400 करोड़ डाल दिए। तो ये जो हिसाब है, देखिए मुझे लगता है कि इस तरह के जो विस्फोट है, मैं इलेक्टोरल बम का खुलासा इलेक्टोरल बम के तौर पर है, जो एक ऐसा प्लेटर मिल गया है विपक्ष को, थाली में खाना परोस दिया है आपको, सारे के सारे औजार दे दिए हैं कि आप इस पर दबाव बनाइए, घेरिए। लेकिन दिक्कत यहां पर है कि वो घेरेंगे कैसे? मीडिया आपके साथ नहीं, 24 घंटे का प्रचार दूसरी तरफ है, लेकिन फिर भी इलेक्टोरल बॉन्ड्स इतना आसान नहीं है दबा पाना, इसलिए बार बार इनको हेडलाइन मैनेजमेंट करना पड़ता है। मोदी जी का पूरा का पूरा ग्राफ से, पूरी की पूरी भाषण से भ्रष्टाचार गायब हो गया है। अब वो परिवारवाद पर भी नहीं ज्यादा बात कर पा रहे हैं। यानी एक डिफेंस पे प्ले है, लेकिन विपक्ष किस तरह से खेलेगा यह सबसे बड़ा है। क्योंकि क्यों नहीं कर रहे भाई आप? हर जगह रैलियां करिए, सारे के सारे नेता सिर्फ और सिर्फ इलेक्टोरल बॉन्ड को सेंटर क्यों नहीं बना रहे हैं?
बिल्कुल। और मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि अभी 3 पत्रकारों की एक रिपोर्ट आई है। याद कीजिएगा दोस्तों, 2012 को सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था जिसमें 122 जो टेलीकॉम को लेकर स्पेक्ट्रम था उसे रद्द करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप नीलामी कीजिए, शासकीय ऑर्डर के जरिए आवंटित मत कीजिए। 2023 यानी 11 साल बाद जब बारी आती है सैटेलाइट स्पेक्ट्रम की, यानी उपग्रहों के जरिए जो आप ब्रॉडबैंड सेवा देते हैं, तब मोदी सरकार उसे पलट देती है। यानी कि पहले जिसे भ्रष्टाचार बताया जा रहा है उसे पलट देती है। और सबसे शॉकिंग, भारतीय एयरटेल जिसने 150 करोड़ चुनावी चंदे के जरिए भाजपा को दिया था, उसके लिए जमीन तैयार की जा रही है, उन्हें सैटेलाइट स्पेक्ट्रम देने की वो मिला नहीं है, जमीन तैयार की जा रही है। यानी कि कानून की भाषा में मुकुल जो कहा जाता है क्विड प्रो क्वो, वो दिखाई दे रहा है, किसी को परवाह नहीं है, और एक नहीं कई मामलों में।
नहीं तो वो हर चीज में यही कर रहे हैं और उन्हें ये लग रहा है कि जिस तरह से उनकी टीम है, जिस तरह से आरएसएस का नीचे तक काडर है, जिस तरह की वो बातें उठा लेते हैं, वो हर मुद्दे को देखिए, कोई भी मुद्दा, एक मुद्दा अभी बनना था जिस पर बात भी होनी थी, किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। चुनाव आयुक्त का इस्तीफा और दूसरे चुनाव आयुक्त की तुरंत नियुक्ति, चुनाव से ऐन पहले। मुद्दा था कि मणिपुर अभी तक हमारा नहीं संभला, वो मुद्दा ही नहीं बन पाया। मुद्दा था लद्दाख, मुद्दा ही नहीं बन पाया। मुद्दे कितने हैं विपक्ष के पास, पर मुद्दे नहीं बन पाए। वरना लद्दाख में भी जाकर मिलना चाहिए था विपक्ष के लीडर्स को, लेकिन नहीं बन पाया। वो 21 दिन का अनशन करके उठ गए, फिर वो अनशन कर रहे हैं।
लेकिन मुद्दे इतने बड़े बड़े हैं, संदेश खाली मुद्दा बन जाता है, अरविंद केजरीवाल मुद्दा बन जाता है, भ्रष्टाचार एक इतना बड़ा मुद्दा है, जैसे आपने कहा 2G में बना, कोई भी हत्याकांड, बलात्कार, इतने बड़े बड़े मुद्दे बन जाते हैं, निर्भया इतना बड़ा मुद्दा बन गया, अन्ना आंदोलन इतना बड़ा भ्रष्टाचार वो बन गया, लेकिन अब कोई आंदोलन नहीं, कोई अगर आंदोलन करने आप उतरेंगे तो जेल जाएंगे।
हाँ हाँ बिल्कुल, महिला अस्मिता, बिल्कुल।
ये एक मुद्दा।
भाषा, मैंने जिक्र किया भारती एयरटेल का जो 150 करोड़ सैटेलाइट स्पेक्ट्रम वाला मामला है।
जी
दूसरा मामला जो जुड़ा हुआ है अरविंद केजरीवाल मामले से भी, कि औरबिंदो फार्मा के सरत रेड्डी गिरफ्तार होते हैं, उसके बाद वो 50 करोड़ चुनावी चंदे में देते हैं और फिर वो सरकारी गवाह बन जाते हैं। बेशर्मी से उन्हें सरकारी गवाह के तौर पर पेश किया जाता है।
जी
यहां पर तो दिखाई दे रहा है चुनावी चंदा, भ्रष्टाचार, quid pro quo, Arvind Kejriwal.
जी। और यहाँ पर देखिए कि यहाँ तो पैसे का लेन देन साफ दिखाई दे रहा है। आपने शरत रेड्डी की बात की, अब राघव रेड्डी हमारे सामने हैं जो जमानत पर बाहर हैं, और जमानत पर बाहर हो कि पिता पुत्र दोनों जो, मतलब उनके पिता भी जगन की पार्टी में थे, वो अब शामिल हो गए टीडीपी में, और उन्होंने भी क्या चंदा दिया, क्या दिया, सब कुछ सामने है।
हाँ।
दिक्कत यह है अभिसार, इलेक्टोरल बॉन्ड जो सच बता रहा है कि दरअसल 2014 के बाद से किस तरह से मोदी सरकार ने इंस्टीट्यूशनलाइज कर दिया भ्रष्टाचार को। मेरे ख्याल से ये इतिहास में पहली बार है कि सरकार ने एक ऐसा स्ट्रक्चर डेवलप किया कि आप इधर से पैसा देते हैं और उधर से आप परियोजना लेते हैं, इधर से आप बाहर आते हैं, आपको अडानी जी के सारे फर्म्स मिल जाते हैं, सारा सोना।
नहीं, उनका प्रोपेगेंडा भी है ना, आलू यहां से डालो सोना वहां से निकलेगा, ये वही हो रहा है।
तो ये जो सारा निकल रहा है, अब दिक्कत यह है कि ये इतना बड़ा घोटाला है कि कायदे से इस पे अगर कैंपेन हो तो निश्चित तौर पे बीजेपी के पास डिफेंस में एक शब्द नहीं।
<laughs> हाँ।
मैं तो कह रही हूँ गृह मंत्री ने जो कहा, अब आप देखिए उनका जो चेहरे का भाव है, निर्मला सीतारमन को जिस तरह से गुस्सा आता है, उनका जो भाव है कि भाई बहुत अच्छा सिस्टम नहीं लेकिन पहले से बेटर है।
और मुकुल, उस गुस्से के सामने पत्रकार डर जाते हैं जो उनसे
तो
<laughs> बिल्कुल यही,
इंटरव्यू करते हैं। वो गुस्सा इतना अपने आप में ओवरवेलमिंग है कि सब पत्रकार सामान्य सवाल नहीं पूछते हमारे गृह मंत्री से।
बिल्कुल वो कहते हैं हमारे 303 सांसद हैं और इसलिए हमें चंदा ज्यादा मिला, पर उस पर भी कोई क्रॉस क्वेश्चन तो मीडिया पूछ ही नहीं रहा है।
हाँ हाँ हाँ।
जो बीजेपी वाले बता देते हैं, जो उनके प्रवक्ता बता देते हैं, वही उसे मान लेता है और वही आगे चल जाता है।
लेकिन भ्रष्टाचार पे तो मुझे लगता है कि अब बीजेपी के लिए बैटिंग करना असंभव है और इसीलिए वो बैटिंग अब उस पर नहीं करी।
दिक्कत यही है।
बाकी सारा मुद्दा दक्षिण भारत से लेके उत्तर भारत अगर आप देखिए, यही एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है विपक्ष के पास। और बाकी देखिए उस मीडिया से हम उम्मीद कर ही कैसे सकते हैं जो आम काटती है, आम खिलाती है और सारा प्रचार टॉनिक पिलाती है, तो उससे तो हमें एक्सपेक्ट भी नहीं करना
टॉनिक पिलाती है। हाँ हाँ।
और नहीं, मैं एक चीज और बता दूं, हमें भूलना नहीं चाहिए, अभी किसान भी आंदोलन पर हैं पर कोई जिक्र नहीं हो रहा है।
चाहिए।
एमएसपी की बात, कितने मुद्दे थे, मुद्दे ही नहीं बन पाए, और विपक्ष भी ठीक से अपना एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम लाकर के <laughs>
अरे भाई, संगोल युग है, आप क्या बात कर रहे हैं, अमृतकाल है ये। बहरहाल तो एक तरह से कहा जा सकता है कि भ्रष्टाचार और महिला अस्मिता, ये दो मुद्दे हैं जिस पर भाजपा को अब कहने का अधिकार नहीं रह गया। और अब हम रुख करेंगे अपने तीसरे मुद्दे का। तीसरा मुद्दा क्या है? जिस तरह से भाषाई मर्यादा बिगड़ रही है, सुप्रिया श्रीनेत का एक Instagram पोस्ट आता है कंगना रनावत के बारे में, निहायत ही वाहियात। सुप्रिया श्रीनेत ये कहती हैं कि किसी और ने पोस्ट कर दिया, बवाल होता है, मीडिया उस पर डिबेट करता है। मगर जानते हैं सबसे शॉकिंग बात क्या, सम्राट चौधरी जो कि डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं, उनका रुतबा सुप्रिया श्रीनेत से बड़ा है। वो लालू प्रसाद यादव और उनकी बेटी रोहिणी, जिन्होंने उन्हें किडनी दी थी, उसके बारे में अश्लील बयान देते हैं। ये कहते हैं कि भाई टिकट इसलिए दिया क्योंकि उन्होंने किडनी दी। इससे ज्यादा वाहियात बयान क्या हो सकता है? दूसरा बयान दिलीप घोष का, जो ममता बनर्जी के बारे में कहते हैं कि इनका बाप कौन है बताया जाए। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, इन मुद्दों पर क्या आप कोई प्राइम टाइम डिबेट देख रहे हैं? दोहरे मापदंड क्यों महिला अस्मिता पर? क्या है इस मुद्दे का पंच, बताएंगी भाषा।
देखिए, एक बात साफ है अभिसार कि जिस तरह से सुप्रिया श्रीनेत का बयान आया उसकी सबने निंदा की। ऐसा बयान देना नहीं, इस तरह की पोस्ट होनी नहीं और उस पे यह कह के पल्ला नहीं झाड़ा जा सकता कि किसी और ने कर दिया। लेकिन जो दोहरे मापदंड हैं वो बहुत क्लियर हैं और वह हर मामले में दिखाई देता है कि भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से महिला विरोधी है और महिलाओं में उन महिलाओं के विरोधी ज्यादा है जो खुद मुख्तार हैं, चाहे महुआ मोइत्रा हो, चाहे रोहिणी हो या बाकी तमाम लोग। उससे साफ है कि उनके पास इस समय एजेंडा यही है। ऐसे में विपक्ष को बहुत सावधानी और मर्यादा का इस्तेमाल करना चाहिए। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
जिस पॉलिटिकल पार्टी यानी भाजपा ने महिला अस्मिता पर 2014 में सत्ता में जगह बनाई थी, जिसके कई नारे हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उसे महिला अस्मिता पर और भी ज्यादा जवाबदेह होना चाहिए, कटघरे में रखा जाना चाहिए, मगर उसे कभी कटघरे में नहीं रखा जाता। विपक्ष के नेताओं की तरफ से अगर कोई अनर्गल बयान आ जाता है तो उस पर डिबेट होती है, मगर यहां डिबेट शून्य है, जो अपने आप में गैर बराबरी है। क्या इस मुद्दे का पंच बताएंगे मुकुल?
वाकई अभिसार दोहरे चरित्र की बात है। इसमें गोदी मीडिया से लेकर चुनाव आयोग तक का दोहरा चरित्र दिखता है और मुझे उनका भी दोहरा चरित्र दिखता है जो किसी बयान से आहत हुए हैं, लेकिन वो दूसरों के प्रति फिर उससे भी बुरा बयान देते हैं, लेकिन उस पर शर्मिंदगी नहीं होती, डिबेट नहीं होती।
आप देखिए, सम्राट चौधरी ने जो बात कही भाषा, वो कितनी शॉकिंग बात है। आप बेटी और पिता के रिश्तों के बारे में इतनी अश्लील बयान दे सकते हैं। मैं नहीं भूला हूं, राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा शुरू हुई थी, तमिलनाडु के नेता ने, याद है आपने ट्वीट किया था, राहुल अपनी भांजी के साथ बैठे हुए उनकी मेहंदी देख रहे हैं।
जी जी जी
अरे तुम उस पर भी अश्लील बयान कैसे बक सकते हो? संबित पात्रा, राहुल गांधी एक मुस्लिम लड़की, छोटी सी लड़की का हाथ पकड़ के चल रहे हैं, तुम उस पर भी अश्लील बयान कैसे दे सकते हो?
जी,
ये क्या चरित्र मैं समझना चाहता हूं।
क्योंकि देखिए इनका चाल चरित्र यही है और चेहरा भी यही है और ये हर मौके में इस तरह से सामने आता है अभिसार। और यहाँ पर देखिए जो कॉन्ट्रास्ट है, जिस तरह से ममता बनर्जी पर आप ये टिप्पणी करते हैं, और यह पहले व्यक्ति नहीं है, हमें भूलना नहीं चाहिए कि इसकी शुरुआत देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने की थी, जब दीदी और दीदी करके एक मवाली टाइप डायलॉग था
हाँ। और नहीं, और एक और चीज मैं याद दिला दूं, क्योंकि हम दिलीप घोष की बात कर रहे हैं, आपको याद होगा उन्हीं चुनावों में दिलीप घोष ने कहा था ममता बनर्जी बरमूडा क्यों नहीं पहन जाती। मतलब क्या क्या वाहियात सोच है आदमी की।
जी। और इस तरह का जो प्रचार है, आप बाप के बारे में बात कर रहे हैं, यहाँ पिता के बारे में बात कर रहे हैं, और अनगिनत तरह से आप प्रचार अभियान कर रहे हैं।
सुप्रिया श्रीनेत का आपने जिक्र किया, वो वाकई में उनके लिए गलती थी और इस पर उनकी निंदा हुई और होनी चाहिए, लेकिन उस महिला ने बाकायदा सामने आकर कहा कि गलती थी और माफी मांगी और उसे डिलीट किया।
हाँ
लेकिन एक जिनके लिए टिप्पणी थी वही राष्ट्रीय चैनल पर एक दूसरी अभिनेत्री के लिए गलत शब्द बोलती है, मानवोट।
बिल्कुल, उर्मिला मातोंडकर को उन्होंने सॉफ्ट पॉर्न स्टार कहा था।
हाँ, मैं उसे ले भी नहीं रहा।
और नहीं, और यही नहीं मुकुल, एक और चीज मैं इसी में मैं जोड़ रहा हूं आपने उसमें, आपने कहा कि सुप्रिया श्रीनेत कम से कम सामने आए, क्या सम्राट चौधरी ने माफी मांगी?
उसके अलावा नहीं, मैं जी बिल्कुल
दिलीप घोष ने माफी मांगी? ये इनमें से कोई माफी नहीं मांगता है।
नहीं, और ये तो टिप्पणियों का मामला। मैं कह रहा हूं कि महिला पहलवान हमारे सामने किस तरह से उनके साथ अभद्रता हुई, हमारे सामने मणिपुर, लेकिन मुद्दा बना संदेश खाली।
हाँ,
मैं वही बार बार कह रहा हूं, इनकी जो टूल किट है, जो पूरा एक इनका एक गृह बन गया है मीडिया और ये सब मिलाकर, वो इस तरह से माहौल बना देता है कि जो मुद्दे हैं वो छूट जाते हैं और जो गैर मुद्दे हैं वो सामने आ जाते हैं।
क्योंकि देखिए मैं इसीलिए बार बार कह रही हूँ कि ये ऊपर से नीचे आ रहा है। प्रधानमंत्री जी ने ही किस तरह से कहा था सोनिया गांधी के बारे में, कांग्रेस की विधवा, गर्लफ्रेंड की कीमत लगाई थी।
और नहीं, और भाषा एक और चीज, मैं देखिए नहीं, मैं ठीक है, नहीं भाषा सुनिए, मैं ये कह रहा हूं, मैं इसको ना देखिए सिर्फ भाषणों और बयानों तक सीमित नहीं रखना चाहता हूं।
इसीलिए नीचे लोगों को इतना अधिकार मिलता है कि आप कुछ भी बोल सकें।
जब मैं ये बात कह रहा हूं अपने दर्शकों से कि ये भाजपा की जो सोच है वो प्रॉब्लमैटिक है, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? मुद्दा सिर्फ बयानबाजी का नहीं है। आप एक बलात्कारी राम रहीम को कितनी बार परोल पर रिहा करते हैं चंद वोट हासिल करने के लिए।
बिल्कुल, बेशक,
आपका दिल्ली पुलिस बृजभूषण शरण सिंह आपके सांसद के खिलाफ चार्जशीट दाखिल करता है, उसमें शॉकिंग चीजें हैं, प्रधानमंत्री कुछ नहीं कहते, उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती। माफ कीजिएगा, इन्होंने महिला अपमान को इंस्टीट्यूशनलाइज किया है।
जी जी
बिल्कुल।
अगर मैं ऐसा कह रहा हूं, गलत कह रहा हूं क्या?
बिल्कुल सही कह रहे हैं, और इससे पता चलता है, इसीलिए मैंने कहा कि चाल चरित्र और चेहरा यही है भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस का, कि तमाम महिलाओं को, और यहाँ पे हम जो बात कर रहे हैं आयरनी यह है कि हमें कहना पड़ रहा है कि तमाम जो महिलाएं जिन पर हमला किया गया वह हिंदू महिलाएं हैं जिनका आपने शोषण किया, क्योंकि आप हिंदू महिलाओं के मान सम्मान के लिए तमाम तरह की politics करते हैं, लेकिन जब ये हिंदू महिलाएं महिला पहलवान हो जाती हैं तब मोदी जी चुप। जब ये महिला तमाम लोग आते हैं, गुरमीत राम रहीम ने किसके साथ शोषण किया, यही हिंदू महिलाएं थी।
बिल्कुल।
तो आप देखिए कि हिंदू महिलाएं भी यहाँ सेलेक्टिव हैं, और इसी तरह से मीडिया सेलेक्टिव है।
हाँ।
मीडिया संदेश खाली पे जाके बवाल मचा देता है, लेकिन जितने मुद्दे हम डिस्कस कर रहे हैं उन पे चू तक नहीं बोलता, क्योंकि उनके पास वह पावर ही नहीं है दरअसल।
हाँ बिल्कुल। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया मुकुल और भाषा आप दोनों का। India की बात में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।